प्रदेभा उम्र की मुहताज नहीं होती इसी मानिता के मिसाल है खादिवास निवासी नौ साल की दृष्टी फोगाट दृष्टी अपने लेखन के लिए माहिर है दृष्टी ने पिछले दिनों एक मिनट में चोवन सुन्दर और आकर शक शब्द लिखकर विश्वर रिकॉर्ड बनाया है लंदन के संस्थाने दृष्टी को इन दौर में सम्मानित क्या है पांचवी कक्षा की छात्रा दृष्टी ने पिछले साल भी एक मिनट में सारवाधिक शब्द लिखकर राष्टी अस्तर पर रिकॉर्ड बनाया था बेटी की सुपलब्धी पर जहां परिवार को गर्व है वह दृष्टी अपने जीवन में अन्यवर्गों में रिकॉर्ड बनाने का सपना है मेरा नाम दृष्टी है मैं पाचवी कक्षा में पढ़ती हूँ मैं नो साल की हूँ मेरे ममी पापा ने मुझे बताया था कि तरी रैड मैं जब एक साल की थी जबसे मेरे को हैड राइटिंग का सोख था कि मैं हैड राइटिंग में वर्ल्ड बुक ओफ रिकॉर्ड तोड़ बाद में मैंने पहले इंडिया बुक ओफ रिकॉर्ड तोड़ा था उसके बाद मैंने वर्ल्ड बुक ओफ रिकॉर्ड तोड़ा निर्मला ने बताया कि 2022 में ही दृष्टी ने एक मिनट में सरवाधिक शब्द लिखकर राष्ट स्तर पर रिकॉर्ड बनाया था पिछले साल दिसंबर में लंदन के संस्था वर्ल्ड बुक ओफ रिकॉर्ड के लिए दृष्टी ने आविदन किया था इसके बाद संस्था ने टीम को दृष्टी के घर भेजा और टीम वहां से उसके होनर की विडियो बना कर ले गई सठ सठ प्रतिभाग्यों ने इस परधा में भाग लिया था दृष्टी ने अपना होनर दिखाते हुए विश्वय रिकॉर्ड बनाया है बेटी को प्लब्धी के लिए उसे माई में इन दौर में नेपाल की बिजनिस आइकॉन डौक्टर भावानी राणा आई एस दिनेश जैन और मध्यवर्देश के एडी जीपी कृष्णा प्रकाश ने दृष्टी को सम्मानित किया दृष्टी फोगाट ने बताया कि उसने अपनी मा से इंटरनेट के माध्यम से नए नए अक्षर बनाने सीखे थे माने उसे सिखाया तो वो रिकॉर्ड बनाने में काम्याब हुई दृष्टी ने बताया कि वो कुछ नाया करने के लिए मन में सपना संजोए है और आई एस बनने का उसका सपना है यह जैसे गूड मॉर्निंग वगेरा यह पिको का इंगलीस में बोलना सीख गई थी और दो साल की थी तभी से मैंने कभी इसको पैंसिल पकड़ना सिखाया नहीं था मतलब कुछ से पैंसिल पकड़ के खुद से लिखा करती थी और जब मैंने इसका नाम लिखवाया उस टा है जाए तो मैंने इंटरनेट पे देखके इसको सारी एरतर है कि राइटिंग लिखने इसका इसने बहुत ही फास्ट ली मतलब बहुत ही जल्दी करना चीका उसको द्रिश्टी के सुपलब्धी से पूरा परिवार बहुत खुश है लोग उन्हें बधाई दे रहे हैं ऐसे तती बेबार